नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
karanjohar के शो koffeewithkaran7 के दूसरे एपिसोड में सनी देओल अपने भाई बॉबी देओल के साथ काउच पर नजर आएंगे। इस दौरान दोनों भाइयों ने अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ से जुड़े कई सवालों के जवाब दिए। एपिसोड में देओल ब्रदर्स ने अपने करियर के बुरे दौर पर भी बात की, साथ ही बताया कि उन्होंने कैसे बॉलीवुड में कमबैक किया। इस मौके पर सनी ने 2001 में रिलीज हुई अपनी सुपरहिट फिल्म गदर एक प्रेम कथा पर भी बात की। उन्होंने कहा कि इस फिल्म की सक्सेस के बाद उनकी लाइफ का असली स्ट्रगल शुरू हुआ था। सनी ने कहा, गदर रिलीज होने के बाद बहुत बड़ी हिट साबित हुई, पर मेरा स्ट्रगल असल में इसके बाद से ही शुरू हुआ। इसके पहले तो मुझे पता ही नहीं था कि ऐसा मुश्किल दौर भी आएगा, क्योंकि तब मैं बैक टू बैक फिल्में कर रहा था। सनी ने आगे बताया, यह स्ट्रगल कुछ ऐसा था कि जिन डायरेक्टर्स के साथ मैं काम करना चाहता था उनके साथ काम मिल नहीं रहा था और न ही मुझे वो अच्छी स्क्रिप्ट्स मिल रही थी जो मुझे चाहिए थी। हर कोई मुझे एडवाइस दे रहा था। लोग कह रहे थे कि मुझे सीनियर डायरेक्टर्स को छोड़कर यंग डायरेक्टर्स के साथ काम करना चाहिए। हर कोई कुछ ना कुछ सजेस्ट कर रहा था, पर अंत में फैसला तो हमें करना था। एपिसोड में सनी के भाई बॉबी देओल ने भी अपने करियर के लो फेस पर बात की। बॉबी ने कहा, जब उनके पास काम नहीं था तो वो डिप्रेस्ड हो गए थे। ऐसे में सलमान खान ने उन्हें इंस्पायर किया और फिल्म रेस 3 और हाउसफुल 4 जैसी फिल्मों में उन्होंने बॉलीवुड में कमबैक किया। बॉबी ने बताया, एक दिन सलमान ने मुझसे कहा कि जब मेरा करियर ठीक नहीं चल रहा था तब तेरे भाई की पीठ पर चढ़ गया था और आगे बढ़ा, तो मैंने उसको बोला कि तू मुझे अपनी पीठ पर चढ़ा देना।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।